नमसकार दोस्तों, सहाधत करते हूं, आपलुब सिधार लाय فर्वार में, जैसे कि आप लोग बनी को पता हो कोप कांसिलिंग स्टाट होने है दो जार बाइस की बीज सबीड करेंज होरा है वो पांच हैं उसके बाद additional round start होते हैं A, B, C, D, E जो की fix नहीं होते हैं जो हर साल vary करते हैं depending on seat तो यह जो पांच round है इनके लिए सब कुछ fix रहता है यहाँ पर 3 options आते हैं accept, reject and retain ठीक है यह 5 option तक चलेंगे उसके बाद जब आप additional round में जाओगे तो आपके यह तो accept option आएगा यह तो reject option आएगा अब बहुत सारे लोगों को यह नहीं पता होता है कि accept, retain, reject कैसे करना होता है यह जो freeze कर लेते हैं भूब क्या होगा ठीक है किस type से option आएगे यह सारे details होता है लोगों को नहीं वालूम होती है तो इससे बहुत ज़्यादा confusion होता है तो यह जो ऐसी चीज है जिसको आप आप छोटे से टाइंग में नहीं समझा सकते मैं आप लोग क्या बोलूँगा मैंने आज यहां पर लिंक दे रखी है उसको ना कर सकते है और मझें जो इसको अपने कर सकते हो काउंसलिंग जो आप लोगों को ऑफर मिला है इसको बहुत से ले ले लेते हैं और बात मुंद को ओल्ड इसको करना बहुत जलूरी है तो आप लिंग में जाके ना पहले से एंड्रोल कर लो जिससे आपको पता रहे कि लोगो से क्लास और अज 9 बजे ये क्लास इसको जब लुए पर प्रेजेंट तो सारी नीटर्स में अपहले लिए कर दूगा ऑल दा बेस्ट फॉर एक कोउंसलिंग पहला राओंड है अच्छे से होगा बहुत सा लोग पहली बार दे रहोंगे मैंने भी कभी अपने आप लोग भी करोगे, all the best, bye bye